Hello students, welcome to your next class. बच्चों, आज हम चैप्टर नंबर सेकंड के अंदर जो चैप्टर है हमारा micro organism friend and foe, उसके अंदर हम टॉपिक पढ़ेंगे मेडिसिन्स। मतलब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का क्या यूज़ है हमारी मेडिकल साइंस में, कैसे किस तरह से मेडिसिन्स के रूप में वो हमें, तो हम मेडिसिन्स के रूप में उनको कैसे यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले तो क्या है, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो बहुत सारी ऐसी डिजीजेज़ को क्या करते हैं, ख़त्म करते हैं, किल द डिजीजेस. सेकंड है antibiotic, third streptomycin and control plant diseases. ठीक है, मेडिसिन्स का ये यूज़ है हमारी लाइफ के अंदर, जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं मेडिसिन्स के रूप में किस तरह से यूज़, ठीक है, जिस तरह से यूज़ होते हैं। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है वैक्सीन। वैक्सीन क्या होती है? When a diseases carrying microbe enter our body, ऐसे डिजीज कैरिंग माइक्रोब्स हमारी बॉडी के अंदर एंटर कर जाते हैं, तब हम वैक्सीन का यूज़ करते हैं जो हमारी बॉडी के अंदर क्या प्रोड्यूस करती है, एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करती है। मतलब ऐसी बॉडीज़ जो उन माइक्रोब से लड़ने के लिए सक्षम हो, ठीक है, वो होती हैं एंटीबॉडीज़। दे फाइट, वो क्या करती हैं, फाइट करती हैं उस डिजीज़ कैरिंग माइक्रोब के साथ। ठीक है, जिस तरह से हम क्या कहते हैं, इंजेक्शन लगाते हैं टू प्रोटेक्ट फ्रॉम डिजीजेस। जैसे आपको बचपन में भी वैक्सीन्स लगी होंगी, वो किस लिए लगती है कि इससे होने वाली आपको, इन माइक्रोब से होने वाली डिजीजेज आपको ना हो, इसकी वजह से हमारी बॉडी एंटीबॉडीज़ अपने आप बना ले, इस वजह से हमें वो वैक्सीन और इंजेक्शन लगते हैं। जैसे पोलियो के प्रोग्राम में हमें पोलियो ड्रॉप्स पिलाई जाती है, इस तरह से जैसे हमारे स्मॉल पॉक्स हो जाते हैं, चिकन पॉक्स हो जाते हैं, उसके लिए भी हमें वैक्सीन लगती है। Increasing soil fertility, micro organism की वजह से हम सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज कर सकते हैं, जैसे बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सर, जैसे biological nitrogen fixer, nitrogen fix करना सॉइल के अंदर, हम ऐसे भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म का यूज़ करके सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज कर सकते हैं। अब यह है जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो किस तरह से हमारे एनवायरनमेंट को क्लीन करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, क्लीनिंग द एनवायरनमेंट. ठीक है, किस तरह से क्लीन करते हैं। तो आप लोगों ने देखा होगा कि जो डेड प्लांट्स होते हैं या एनिमल्स होते हैं, वो क्या होता है, कुछ समय बाद अगर उनकी डेथ हो जाती है तो कुछ समय बाद वो अपने आप ही डिकम्पोज हो जाते हैं, अपने आप ही ख़त्म हो जाते हैं। उसमें क्या होता है, क्या चीज़ होती है, हमारे जो माइक्रोब्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जो हमारे एनवायरनमेंट में प्रेजेंट है, वो क्या करते हैं, उन डेड और डिकेइंग मैटर के ऊपर इस तरह से अटैक करते हैं और उनको क्या कर देते हैं, डिकम्पोज कर देते हैं और फिर वो सॉइल के अंदर कंबाइन हो जाते हैं, उसके अंदर मिल जाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हमारे क्या होता है, cleaning the environment by use of micro organisms.
सो जो ये पॉइंट्स है ये उन्हीं पर ही है, जैसे मैन्योर खाद बन जाते हैं वो सारे डेड एनिमल्स और प्लांट्स, और वो collect the waste of the plants, valva and fruits put into the pit. अगर हम उनको पिट में रखते हैं, decaying plants and dead animals on the on the grounds, वो अपने आप ही क्या हो जाएँगे, डिसअपियर हो जाएँगे, दिखने बंद हो जाएँगे। क्यों? क्योंकि उनके ऊपर माइक्रो ऑर्गेनिज्म का अटैक हुआ, वो डिके और डिकम्पोज हो गए। नेक्स्ट क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म डिग्रेड, वो डिग्रेड कर देते हैं cleaning up the environment. इस तरह से वो अपने एनवायरनमेंट को क्लीन करता है। अभी तक तो हमने ये पढ़ा कि वो किस तरह से हमारे लिए यूज़फुल हैं, कैसे हमारे फ्रेंड हैं। अभी देखो जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो कैसे हार्मफुल हैं, ठीक है। तो जो सबसे पहले है वो है डिजीज़। जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जो क्या प्रोड्यूस करते हैं, डिजीज़ प्रोड्यूस करते हैं। Disease causing micro organisms are pathogen. जो ऑर्गेनिज्म बीमारी पैदा करते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, पैथोजेंस बोलते हैं, ठीक है। जो हमारे फूड को स्पॉइल कर देते हैं। आप लोगों ने देखा होगा अगर एक बनाना है उसको अगर हमने ज़्यादा देर तक बाहर रखा तो वो क्या हो जाता है, अपने आप ही ज़्यादा राइप हो जाता है और वो डिके हो जाता है, ठीक है ना, ख़राब हो जाता है, स्पॉइल फूड हो जाता है। क्लोथ हमारे स्पॉइल हो जाते हैं, क्लोथ हमारे ख़राब हो जाते हैं, उनके ऊपर फंगस टाइप लग जाती है। जैसे आपने विंटर के टाइम के अंदर जो हमारी मदर्स है वो क्या उसके अंदर नेफ्थलीन की गोलियाँ डाल के रखती हैं, वो किस वजह से होता है, क्योंकि हमारे क्लोथ में माइक्रो ऑर्गेनिज्म का अटैक ना हो। जैसे लेदर के अंदर भी हो जाता है। Pathogens enter through air, water और फूड, ठीक है, एयर के थ्रू, वाटर के थ्रू पैथोजेंस उसके ऊपर एंटर्स कर जाते हैं। और पैथोजेंस क्या होते हैं, disease causing micro organisms are pathogens, वो सारे क्या होते हैं, पैथोजेंस होते हैं। नेक्स्ट हमारी है कम्युनिकेबल डिजीजेस। कम्युनिकेबल डिजीजेस तो क्या होता है, microbial diseases that spreads from infected person to healthy person. मतलब ऐसी डिजीजेस जो एक इन्फेक्टेड पर्सन से, मतलब एक किसी एक आदमी को बीमारी है उसके टच होने से, ठीक है, उसके कांटेक्ट में आने से उस एक हेल्दी पर्सन को, एक अच्छे आदमी को भी क्या लग जाती है, वो बीमारी लग जाती है। उस बीमारी को हम क्या कहेंगे, कम्युनिकेबल डिजीजेस। ऐसी डिजीजेस को हम क्या कहेंगे, कम्युनिकेबल डिजीजेस। दोबारा देखो, microbial diseases that spread from infected person to healthy person. For example जैसे कॉमन, कॉमन कोल्ड हो गया, क्लोरा हो गया, और ये सारे क्या है, ट्यूबरक्लोसिस, ये सब, ठीक है। उसके बाद है carriers of disease causing microbes. अब देखो ऐसे कौन से कैरियर्स होते हैं, हमें कैसे वो कॉज हो जाती है, बजाय हम उनको टच भी ना करें तो भी हमें वो डिजीज हो जाती है। कैसे? House fly sit on the garbage. अब अगर वो हाउस फ्लाई है वो गार्बेज के ऊपर बैठती है, एनिमल एक्सक्रीटा पर बैठती है, तो फिर वही क्या हो जाती है, वो हमारे घर पे खाना जो है उनके ऊपर बैठती है, तो वो क्या करती है, डिजीज़ कॉज करती है, ठीक है। इसी तरह से मॉस्किटोज होते हैं जो मलेरिया और डेंगू फैलाते हैं, इसी तरह से इनका कैरियर्स होते हैं ऑफ डिजीज कॉजिंग माइक्रोब्स। अब ये देखो एनिमल्स में, तो इनके अंदर क्या है, micro organism, micro organism cause diseases anthrax and diseases caused by a bacterium. और ये सारी एनिमल्स के अंदर किसकी वजह से होती है, बैक्टीरियम की वजह से होती है, जो एंथ्रेक्स बीमारी होती है एनिमल्स में। अब ये है प्लांट के लिए। प्लांट के अंदर diseases reduce the yield of the crop, उसकी रिजल्ट जो हमारी जितनी यील्ड मिलनी है उसको क्या कर देता है, कम कर देता है। Controlled by the use of certain chemicals, हमें सर्टेन केमिकल्स की यूज़ करके उन बैक्टीरिया को, उन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को हटाना होता है जिससे हमारी यील्ड कम ना हो। वो हो गए हमारे हार्मफुल इफ़ेक्ट्स जो हमारी, हमें हार्मफुल करते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म। अब हम पढ़ेंगे फूड प्रिजर्वेशन, कि फूड को किस तरह से प्रिजर्व किया जाता है, किस तरह से बचाया जा सकता है by attacking of micro organism. ठीक है, तो जो फर्स्ट मेथड है वो है केमिकल मेथड। केमिकल मेथड क्या कहता है, salt or edible oil are use as preservative. मतलब जो ऑयल और सॉल्ट है उनका यूज़ कर कर हम अपने खाने को बचा सकते हैं, उसको प्रिजर्व कर सकते हैं। For example sodium benzoate and sodium metabisulphate, ये केमिकल्स हैं जिनका हम यूज़ करके हमारे फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं। Preservation by common salt, common salt से भी कर सकते हैं। कैसे, जो हम मीट या फिश करते हैं, फिश बनाते हैं, उस पर हम अगर हमारे पास बची हुई है तो हम उसको क्या कर देते हैं, ड्राई सॉल्ट के साथ उसको, उसके ऊपर एक सॉल्ट की लेयर बनाकर रख देते हैं। सॉल्ट की लेयर बनाने से क्या होता है, उसमें माइक्रोब्स का, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का अटैक नहीं होता। ठीक है, check the growth of bacteria, फिर हम क्या करते हैं, बैक्टीरिया की ग्रोथ को चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है प्रिजर्वेशन बाय शुगर। आप लोगों ने देखा होगा जो भी जेली और ये जैम्स ये सब होते हैं, इनके ऊपर शुगर की एक लेयर होती है। जो शुगर होती है वो क्या काम करती है, शुगर मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेती है और वहाँ पर जहाँ पर वो है वहाँ पर गीलापन नहीं होने देती। तो क्या करता है, एब्जॉर्ब शुगर अपने ऊपर लेयर बना लेता है और मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है। वहाँ पर मॉइस्चर आया ही नहीं, नहीं आया तो इस वजह से क्या होएगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का अटैक नहीं होएगा। तो जेली जैम स्पेशल का produce by the sugar, sugar reduce the moisture content. तो शुगर क्या करती है, वहाँ के मॉइस्चर कंटेंट को रिड्यूस कर देती है। उसके बाद है प्रिजर्वेटिंग बाय ऑयल, उसके बाद है preservating by oil and vinegar. Oil और विनेगर का यूज़ कर कर भी हम अपने फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं। नेक्स्ट है हीट एंड कोल्ड टेम्परेचर। ठीक है, हीट एंड कोल्ड ट्रीटमेंट। तो अभी हीट एंड कोल्ड ट्रीटमेंट क्या है, आप लोगों ने देखा होगा कि जो हमारे घर में दूध आता है तो हमारी जो मदर्स हैं वो क्या करती हैं, उस दूध को बॉईल कर कर रख देती हैं। ऐसा क्यों करती हैं?
देखो, हमने ज़्यादा टेम्परेचर अगर उस मिल्क का कर दिया, हमने उसको बॉईल कर दिया, उसकी वजह से क्या होगा, उसके ऊपर माइक्रो ऑर्गेनिज्म सर्वाइव नहीं कर पाएँगे, क्योंकि माइक्रो ऑर्गेनिज्म ना तो ज़्यादा ठंडे टेम्परेचर पर और ना ही ज़्यादा गर्म टेम्परेचर पर, ठीक है, नहीं सर्वाइव कर पाते। तो क्या करते हैं, तो इसी वजह से क्या करते हैं, हम अपने फूड को किस में स्टोर कर देते हैं, फ्रिज में, तो टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, और हम बॉईल कर देते हैं हमारे मिल्क को, वो एग्जाम्पल है कि भाई हीट ट्रीटमेंट हो रहा है, ठीक है। तो उसके बाद है स्टोरेज एंड पैकिंग। अब स्टोरेज और पैकिंग का क्या है, आप लोगों ने देखा होगा आपकी जो ये चिप्स या नमकीन आती है, ये सब एक एयर टाइट पैकेट के अंदर होती हैं। ऐसा क्यों होता है? एयर टाइट पैकेट के अंदर है, ठीक है, तो उससे क्या होता है, उनके ऊपर माइक्रो ऑर्गेनिज्म का अटैक नहीं होता। अगर हमने उसको खोल दिया तो आप लोगों ने देखा होगा आपके चिप्स और ये सब सीलने लग जाते हैं, हम ऐसे बोलते हैं कि ये सीलने लग जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं। तो वो क्या होता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का अटैक होता है। इसी वजह से उसे air tight packets prevent the attack of microbes, उनके माइक्रोब्स का अटैक नहीं हो पाता जब वो एयर टाइट होता है, ठीक है। I hope आपको ये सब समझ में आया होगा। आगे के टॉपिक्स हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you.